हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो CTET के CDP के पेपर फर्स्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा चुकी हूँ। ऑफलाइन वाले जो भी पेपर हुए हैं, पेपर फर्स्ट में मैंने 2011 से शुरू किया था और जनवरी 2024 तक मैंने CDP के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए हैं। एक पेपर बचा है जो अभी जुलाई को हुआ था, 7 जुलाई को, तो उसमें जो भी CDP के क्वेश्चन है उनको भी मैं सॉल्व करवा दूंगी। अब मैं पेपर सेकंड के CDP के क्वेश्चन सॉल्व करवाने जा रही हूँ। तो ये आज पहला वीडियो है और ये जो पेपर है ये 2012 वाला पेपर है। तो इसमें CDP के जो क्वेश्चन है उनको मैं सॉल्व करवाऊंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पेपर फर्स्ट के जो भी क्वेश्चन मैंने सॉल्व करवाए हैं उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग वहां पर सभी वीडियो एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न लिखा है, बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा दिया गया? पहला विकल्प है बी एफ स्किनर, दूसरा है जॉन ड्यूवी, तीसरा है एरिक एरिक्सन और चौथा विकल्प है चार्ल्स डार्विन। तो बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन दिया जॉन ड्यूवी ने। दूसरा विकल्प इसमें सही है, जॉन ड्यूवी। ये आपको याद रखना है। इसके बाद भी जो आप पेपर देखेंगे उनमें भी ये प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाते समय शिक्षक को, पहला विकल्प है इस प्रकार के बच्चे के साथ भिन्न प्रकार से व्यवहार करना चाहिए। दूसरा है ऐसे बच्चे को कम गृह कार्य देना चाहिए। तीसरा विकल्प है स्थिर और एक रूप वातावरण उपलब्ध कराना चाहिए। और चौथा है इस तथ्य को अनदेखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए। अब एकल अभिभावक से क्या अभिप्राय है? तो एकल अभिभावक यानी कि या तो कोई ऐसा बच्चा है जिसके सिर्फ पिता हैं या सिर्फ उसकी माँ है, तो ऐसे बच्चे एकल अभिभावक वाले बच्चे कहलाते हैं। अब शिक्षक को एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाना है तो इस तथ्य को नजरअंदाज यानी अनदेखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए। चौथा विकल्प इसमें सही है। भेदभाव तो आपको किसी भी हालत में नहीं करना है यदि आप भेदभाव तो आपको किसी भी हालत में नहीं करना है, चाहे बच्चा दिव्यांग हो, चाहे एकल अभिभावक वाला हो, चाहे लड़का हो, लड़की हो, आपको सभी को समान समझना है, समान रूप से व्यवहार करना है। यदि आप एक शिक्षक हैं तो ये बात आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन का अर्थ है। पहला विकल्प है शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन में संवर्धन करना। दूसरा विकल्प है सह शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन की गति को बढ़ाना। तीसरा है ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर यानी ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च स्तर ग्रेड में प्रोन्नत करना। और चौथा है आकलन की प्रक्रिया का संवर्धन करना। अब संवर्धन क्या है? तो संवर्धन है, संवर्धन का अर्थ पाठ्यक्रम को छात्र की क्षमताओं से मिलाना है। सरल शब्दों में आप ये भी समझ सकते हैं कि आपने देखा होगा जो बच्चे प्रतिभाशाली यानी होशियार होते हैं तो उनकी जो एक कक्षा है उनको प्रोन्नत कर दिया जाता है, यानी कि उन्हें एक कक्षा से दूसरी कक्षा में कक्षा लंघन कह सकते हैं इसको। तो अब आप समझ गए होंगे कि इसका उत्तर जो है वह क्या है। ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर यानी ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च स्तर यानी ग्रेड में प्रोन्नत करना, यानी कि एक कक्षा से दूसरी कक्षा में उसे प्रोन्नत करना, कक्षा लंघन करवाना उसका। तो तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला विकल्प है पाँच पाठों के अंत में दिए गए अभ्यासों को एक बार में हल करना। दूसरा है शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना। तीसरा है अभी हाल ही में हुए स्कूल मैच का प्रतिवेदन लिखना। और चौथा है दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना। तो पूछा गया है कि प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? तो चौथा विकल्प इस प्रश्न में सही है, दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना। तो प्रतिभाशाली जो छात्र होते हैं अनिवार्य रूप से असाधारण होते हैं और आमतौर पर अपने प्रदर्शन में निरंतरता दिखाते हैं। तो चौथा विकल्प इसमें सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया है, शारीरिक गतिक बुद्धि रखने वाले बच्चे की अंतिम अवस्था निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? पहला विकल्प है वाचक, दूसरा है राजनैतिक नेता, तीसरा है शल्य चिकित्सक और चौथा है कवि। तो जिसके पास शारीरिक गतिक बुद्धि है तो उसकी अंतिम अवस्था पूछी गई है, यानी वह भविष्य में क्या बन सकता है। तो सबसे पहले आपको बुद्धि के बारे में जानना आवश्यक है। तो बुद्धि जानकारी को ग्रहण करने, अवधारणाओं को समझने और समस्याओं को हल करने की क्षमता के रूप में परिभाषित की जाती है। बहुबुद्धि का जो सिद्धांत है वह हावर्ड गार्डनर ने दिया है, ये भी आपको याद रखना है। इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है, शल्य चिकित्सक यानी सर्जन। तो तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रतिभाशाली बच्चे। पहला विकल्प है, सामान्य शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं और सामाजिक अंतःक्रिया में अच्छे नहीं होते। दूसरा है, सामान्यतः अपने शिक्षकों को पसंद नहीं करते। तीसरा है, बिना किसी की सहायता के अपने सामर्थ्य का पूर्ण विकास करते हैं। और चौथा है, मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में अस्वाभ अस्वभावता अच्छा निष्पादन करते हैं। तो प्रतिभाशाली जो बच्चे होते हैं वह मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में अस्वभावता अच्छा निष्पादन करते हैं। चौथा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। प्रतिभाशाली बच्चों की और क्या-क्या विशेषताएं होती हैं? इनका जो आईक्यू होता है 140 या उससे ऊपर होता है। इसके अलावा ये तथ्यों को सहज धारण कर लेते हैं। उच्च कोटि की इनकी बौद्धिक जिज्ञासा होती है। शैशवावस्था में भी असामान्य सतर्कता इनमें होती है। जानकारी प्राप्त करने में उच्च गति, समय की अनुभूति का शीघ्र विकास, उन्नत तार्किक और रचनात्मक चिंतन, तो इस प्रकार की विशेषताएं प्रतिभाशाली बच्चे में पाई जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, मिश्रित आयु वर्ग वाले विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के लिए का ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। पहला विकल्प है सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, दूसरा है विकासात्मक अवस्थाओं, तीसरा है उनके अभिभावकों का व्यवसाय और चौथा है सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि। तो मिश्रित आयु वर्ग वाले विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के लिए विकासात्मक अवस्थाओं का ज्ञान होना सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न में सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन यानी लागू होने के बाद कक्षा कक्ष। पहला विकल्प है आयु के अनुसार अधिक समजातीय है, दूसरा है आयु के अनुसार अधिक विषम जातीय है, तीसरा है अप्रभावित है क्योंकि शिक्षा का अधिकार विद्यालय में कक्षा की औसत आयु को प्रभावित नहीं करता, और चौथा है जेंडर के अनुसार। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार 6 से 14 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे को प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने तक पड़ोस के स्कूल में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है। ये आप लोगों को पता होगा। तो जब ये लागू हो गया उसके बाद से जो कक्षा कक्ष है वह आयु के अनुसार अधिक समजाती हैं। पहला विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संकल्पनाओं की व्यवस्थित प्रस्तुति विकास के निम्नलिखित किन सिद्धांतों के साथ संबंधित हो सकती है? पहला विकल्प है विद्यार्थी भिन्न दरों पर विकसित होते हैं, दूसरा है विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है, तीसरा है विकास के परिणाम स्वरूप वृद्धि होती है, और चौथा है विकास विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर अग्रसर होता है। तो विकास क्या होता है? विकास से तात्पर्य अंगों के बेहतर और उन्नत कामकाज के लिए संरचना में वृद्धि से है। इसमें सीखने और परिपक्वता की प्रक्रिया द्वारा किसी व्यक्ति में समय की अवधि में सभी गुणात्मक परिवर्तन शामिल हैं। तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, विकास विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर अग्रसर होता है। चौथा विकल्प इसमें सही है। जब आप लोग प्रीवियस ईयर के सभी पेपर पढ़ लेंगे, चाहे वह सीडीपी के क्वेश्चन हो, चाहे ईवीएस हो, यानी आप पेपर फर्स्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ईवीएस हो, मैथमेटिक्स हो, एसएसटी हो, साइंस हो, तो आप लोगों को इतना अंदाज़ा लग जाता है कि किस टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। और कभी-कभी तो प्रश्न सीधा उठाकर वही रख दिया जाता है। तो इसलिए यदि आप सीटेट का एग्जाम देने जा रहे हैं तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर पढ़कर जाइएगा। ये बात आप लोग याद रखिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और मैंने साइंस के भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाए हैं। अभी जो सात जुलाई वाला पेपर हुआ है उसके लिए मैंने प्रिपरेशन करवाई, तो मैंने साइंस के प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन, पेपर टू के लिए एसएसटी के सभी क्वेश्चन, ईवीएस के पेपर फर्स्ट के लिए ईवीएस के प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन मैंने करवाए और प्लेलिस्ट बना रखी है। यदि आप लोग अभी वो देखना चाहें तो देख सकते हैं, कोई भी वीडियो मैंने डिलीट नहीं किया है और इनसे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है, सीखने के सिद्धांतों के संदर्भ में इसके फोल्डिंग की ओर संकेत करता है। पहला विकल्प है अनुरूपित शिक्षण, दूसरा है पूर्व अधिगम की पुनरावृत्ति, तीसरा है सीखने में वयस्कों द्वारा अस्थायी सहयोग और चौथा है विद्यार्थियों द्वारा की गई गलतियों के कारणों का पता लगाना। तो इसके फोल्डिंग इसके फोल्डिंग इसका मतलब क्या होता है? आधारभूत सहायता। तो यह संकेत करता है सीखने में वयस्कों द्वारा अस्थायी सहयोग। जब बच्चे सीखते हैं तो वयस्कों के सहयोग से सीखते हैं, लेकिन वह सहयोग अस्थायी होता है, तो इसे ही इसके फोल्डिंग कहते हैं। तो तीसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मैडम चाय खाती हैं वाक्य। पहला विकल्प है वाक्य विन्यास की दृष्टि से सही है लेकिन अर्थ विज्ञान की दृष्टि से गलत है। दूसरा है अर्थ विज्ञान की दृष्टि से सही है लेकिन वाक्य विन्यास की दृष्टि से गलत है। तीसरा है अर्थ विज्ञान एवं वाक्य विन्यास दोनों की दृष्टि से सही है। और चौथा है अर्थ विज्ञान एवं वाक्य विन्यास दोनों की दृष्टि से गलत है। तो मैडम चाय खाती हैं, ये वाक्य विन्यास की दृष्टि से तो बिल्कुल सही है, लेकिन यदि आप इसका अर्थ निकालते हैं तो चाय को खाया नहीं जाता, चाय को पिया जाता है, तो अर्थ विज्ञान की दृष्टि से ये गलत है। तो पहला विकल्प इस प्रश्न में सही हो जाएगा, वाक्य विन्यास की दृष्टि से सही है लेकिन अर्थ विन्यास की दृष्टि से, अर्थ विज्ञान की दृष्टि से गलत है। तो पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, बुद्धि लब्धांक के आधार पर विभिन्न समूहों में विद्यार्थियों का वर्गीकरण उनकी स्वगरिमा को फिल करना है और उनके शैक्षणिक निष्पादन को है। तो बुद्धि लब्धांक के आधार पर विभिन्न समूहों में विद्यार्थियों का वर्गीकरण उनकी स्वगरिमा को घटाता है और उनके शैक्षणिक निष्पादन को भी घटाता है। तो तीसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। यदि भविष्य में आप एक शिक्षक बन जाते हैं तो आपको कुछ बातें याद रखनी है, बच्चों को तुलना नहीं करनी है, उनको विशेष समूहों में नहीं बांटना है कि ये होशियार बच्चों का समूह है, ये कम होशियार बच्चों का समूह है, तो ऐसा आपको नहीं करना है। इससे बच्चों के अंदर हीन भावना आ जाती है। और सीटेट में इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो जिसमें लिखा हो रटकर याद करना, बच्चों को समूहों में बांटना, उनमें प्रतियोगिता कराना, इस तरीके के विकल्प प्रश्न के उत्तर नहीं होते हैं, आप उनको देखते ही काट देंगे। जब आप प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन देख लेंगे तो आपको आसानी से पेपर में उत्तर मिल जाएगा प्रश्नों का। आपको इतनी हेल्प मिलेगी इन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से, इसीलिए मैं करवा रही हूँ।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। जो मैंने पेपर फर्स्ट के क्वेश्चन करवाए हैं, जो पेपर फर्स्ट वाले वीडियो है वो भी आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को हेल्प मिलेगी। और उसमें मैंने बताया है कि किस प्रकार से आप विकल्प को कैंसिल करके यानी काट कर प्रश्न का उत्तर ढूंढ सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न को पढ़ते हैं। लिखा है, रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिसेज परीक्षण परीक्षण का उदाहरण है। पहला विकल्प है मौखिक बुद्धि लब्धांक, दूसरा है संस्कृति मुक्त बुद्धि लब्धांक, तीसरा है असमूह बुद्धि लब्धांक और चौथा है व्यक्तित्व। तो रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स परीक्षण जो है वह संस्कृति मुक्त बुद्धि लब्धांक परीक्षण का उदाहरण है। दूसरा विकल्प इसमें सही है, कल्चर फ्री आईक्यू, दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया। इस खबर को फिल करना है के आधार पर अच्छी तरह समझा जा सकता है। पहला विकल्प है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, दूसरा है पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत, तीसरा है मनोसामाजिक सिद्धांत और चौथा है पुनर्बलित आकस्मिकताओं का सिद्धांत। तो महिला ने क्या किया है, भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेचा है। तो इस खबर को पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत के आधार पर अच्छी तरीके से समझा जा सकता है। दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। तो अब्राहम मैस्लो एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे और मूल रूप से मानवतावादी थे। इन्होंने प्रेरणा का मानवतावादी सिद्धांत दिया। उन्हें मुख्य रूप से मैस्लो का आवश्यकता पदानुक्रम बनाने के लिए जाना जाता है। तो उन्होंने जो पांच स्तर बताए हैं पदानुक्रम के, तो उसी के अनुसार इस प्रश्न में दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित किया जाता है। पहला विकल्प है बहुबुद्धि सिद्धांत, दूसरा है सूचना प्रक्रमण सिद्धांत, तीसरा है जेपी गिलफोर्ड का बुद्धि संरचना का सिद्धांत और चौथा है एल एल थर्स्टन का प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का सिद्धांत। तो सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द सूचना प्रसंस्करण का सिद्धांत के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित किया जाता है। इसको छोड़कर यही पूछा गया है, तो दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं। ये सब आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। कुछ टॉपिक ऐसे आपको मिल जाएंगे जैसे कि अधिगम अक्षमता, इससे प्रश्न हमेशा ही पूछा जाता है। कोहलबर्ग के बारे में जो उन्होंने सिद्धांत दिए हैं उनको आपको पढ़ना है। जो इन्होंने कोहलबर्ग ने नैतिक विकास के जो स्तर बताए हैं उन्हें आपको पढ़ना है। इसके अलावा वाइगोत्स्की ने जो सिद्धांत दिए हैं उनको पढ़ना है। जीन पियाजे आपको डिटेल में पढ़कर जाना है। तो इनसे प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते हैं। ये ऐसे टॉपिक हैं जिनसे प्रश्न पूछे ही जाते हैं, तो ये आपको पढ़ने हैं और ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सीखने फिल करना है आकलन, आकलन और अनुदेशन के बीच के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रभावित करता है। पहला विकल्प है के लिए संबंधों, दूसरा है के लिए अंतर, तीसरा है का अंतर और चौथा है का भिन्नता। तो सीखने के लिए यहाँ फिल किया जाएगा के लिए आकलन, आकलन और अनुदेशन के बीच संबंधों के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रभावित करता है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। विज्ञान के प्रयोगों में सामान्यतः लड़के उपकरणों का नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं और लड़कियों से आंकड़ों को रिकॉर्ड करने अथवा बर्तनों को धोने के लिए कहते हैं। यह प्रवृत्ति यह दर्शाती है कि पहला विकल्प है लड़कियां नाजुक होने के कारण ऐसे काम करना पसंद करती हैं जिनमें ऊर्जा की खपत कम होती है। दूसरा है लड़कियां बेहतरीन अवलोकनकर्ता होती हैं और बिना किसी गलती के आंकड़ों का रिकॉर्ड रखती हैं। तीसरा है पुरुष और स्त्री की रूढ़िबद्ध भूमिकाएं विद्यालय में भी होती हैं। और चौथा है लड़के उपकरणों को ज़्यादा कुशलता से संभाल सकते हैं क्योंकि वे इस प्रकार के कार्यों को करने के लिए प्राकृतिक रूप से सक्षम होते हैं। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। पुरुष और स्त्री की रूढ़िबद्ध धारणाएं विद्यालय में भी होती हैं। ऐसा माना जाता है कि लड़के उपकरण का प्रयोग सही तरीके से करेंगे और लड़कियों से कहा जाता है कि वे बर्तन धोएं और आंकड़ों को रिकॉर्ड करें। तो ये रूढ़िबद्ध भूमिकाएं हैं जो विद्यालय में भी होती हैं। तो तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार जेंडर को करते हैं और यह सीखने के वातावरण फिल करना है, यानी दोनों में। तो क्या भरा जाएगा यहाँ पर? कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार जेंडर को निर्माण यानी गठित करते हैं, यह सीखने के वातावरण को प्रभावित करता है। तो इसमें दूसरा विकल्प सही हो जाएगा, निर्मित करते हैं और यह सीखने के वातावरण पर प्रभाव डालता है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ है। पहला विकल्प है, दंडात्मक कार्य से बचने के लिए अपने बच्चों को विद्यालय भेजने के लिए अभिभावकों पर अनिवार्य रूप से जोर डाला गया है। दूसरा है, अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से प्रदान की जाएगी। तीसरा है, केंद्र सरकार दाखिले, उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। और चौथा विकल्प है, उचित सरकारें दाखिले, उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेंगी। तो आरटीई 2009 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया और इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। इसमें अनिवार्य शब्द का अर्थ पूछा गया है तो चौथा विकल्प सही है। उचित सरकारें दाखिले, उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेंगी। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? पहला विकल्प है उद्देश्यों की स्पष्टता, दूसरा है शिक्षण का ज्ञान, तीसरा है योजना की दृढ़ता और चौथा है शिक्षार्थियों का ज्ञान। तो इसमें पूछा गया है कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है, तो योजना की दृढ़ता तीसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा, क्योंकि योजना जो है दृढ़ नहीं लचीली होनी चाहिए। तो तीसरा विकल्प इसीलिए इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, अधिगमकर्ता का स्वनियमन का क्या अर्थ है? पहला विकल्प है स्व अनुशासन और नियंत्रण, दूसरा है अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता, तीसरा है विद्यार्थी निकाय द्वारा बनाए गए नियम एवं विनियम और चौथा है विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनियमों का निर्माण। तो अधिगमकर्ता का स्वनियमन का अर्थ है अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता। दूसरा विकल्प इस प्रश्न में सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं। पहला विकल्प है फैक्ट्री विद्यालय, दूसरा है प्रगतिशील विद्यालय, तीसरा है पब्लिक विद्यालय और चौथा विकल्प है सामान्य विद्यालय। तो जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं प्रगतिशील विद्यालय। दूसरा विकल्प इसमें सही है, क्योंकि प्रगतिशील शिक्षा का जो प्रावधान है वह जॉन डीवी ने दिया है, तो दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि का एक सशक्त साधन है। पहला विकल्प है सामाजिक भागीदारता को सुगम बनाने, दूसरा है शिक्षकों के भार को हल्का करने, तीसरा है रोजमर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करने और चौथा है अनेक तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, सामाजिक भागीदारता को सुगम बनाने। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी। पहला विकल्प है, के लिए पुरस्कार की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। दूसरा है, के लिए बाह्य पुरस्कार की उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। तीसरा है, का बाह्य रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी की तुलना में अभिप्रेरणा स्तर कम होता है। और चौथा है, के लिए औपचारिक शिक्षा की आवश्यकता नहीं है। तो आंतरिक रूप से जो अभिप्रेरित होते हैं, यानी उन्हें प्रेरित करने की आवश्यकता नहीं होती, प्रेरणा उनके अंदर खुद होती है, तो उनके लिए किसी भी तरीके के पुरस्कार की आवश्यकता नहीं होती। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उपलब्धि अभिप्रेरणा है। पहला विकल्प है, चुनौतीपूर्ण कार्य करने में डटे रहने की प्रवृत्ति। दूसरा है, असफलता से बचने की प्रवृत्ति। तीसरा है, सफलता व असफलता को समान रूप से स्वीकारने की तत्परता। और चौथा है, बिना विचारे जल्दबाजी में कार्य करने की प्रवृत्ति। तो उपलब्धि अभिप्रेरणा चुनौतीपूर्ण कार्य करने में डटे रहने की प्रवृत्ति है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों को प्रतिक्रिया प्राप्त करने का आदर्श प्रतीक्षा समय फिल करना है के सही अनुपात में होना चाहिए। तो इसमें दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, विद्यार्थियों से प्रतिक्रिया प्राप्त करने का आदर्श प्रतीक्षा समय प्रश्न का कठिनाई स्तर के सही अनुपात में होना चाहिए। अगला प्रश्न है, मान लीजिए आप विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं, आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों की शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे? इस प्रकार का प्रश्न का एक उदाहरण है। पहला विकल्प है उच्च स्तरीय अभिसारी, दूसरा है उच्च स्तरीय अपसारी, तीसरा है निम्न स्तरीय अभिसारी और चौथा है निम्न स्तरीय अपसारी। तो पूछा गया है कि आप विद्यालय बोर्ड के अध्यक्ष हैं, आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों की शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे? तो इसके लिए व्यापक चिंतन की आवश्यकता है। तो दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा, उच्च स्तरीय अपसारी। अपसारी का मतलब ही होता है व्यापक, तो दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, एक विद्यार्थी कहता है उसका दादा आया है। एक शिक्षक होने के नाते आपकी प्रतिक्रिया होनी चाहिए। पहला विकल्प है अच्छा उसके दादाजी आए हैं। दूसरा विकल्प है बच्चे आप सही वाक्य नहीं बोल रहे हैं। तीसरा है दादा आया है की जगह दादाजी आए हैं कहना चाहिए। और चौथा है आप अपनी भाषा पर ध्यान दीजिए।
तो एक विद्यार्थी कहता है कि उसका दादा आया है। एक शिक्षक होने के नाते आपकी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए कि अच्छा उसके दादाजी आए हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं अनुसरण करते हैं। यदि आप उन्हें बताएंगे कि ये गलत है या ये सही है तो इस तरीके से बच्चे नहीं समझ पाएंगे। आपको बताना है कि किस तरीके से ये वाक्य सही होगा, तो आपको खुद कह के बताना है कि अच्छा उसके दादाजी आए हैं। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालय के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? पहला विकल्प है आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, दूसरा है वैयक्तिकता और विनिमय, तीसरा है अच्छे अंतःवैयक्तिक संबंध और चौथा है सामाजिक अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार। तो लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार पूछा गया है, तो इसमें एक तो ए सही होगा, आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, और बी भी सही होगा, वैयक्तिकता और विनिमय। बी और ए इसमें तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आखिरी प्रश्न है, के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत रिकॉर्ड की विशेषताएं हैं। पहला विकल्प है यह घटनाओं का सही वर्णन है, दूसरा है यह बच्चे के व्यक्तिगत विकास अथवा सामाजिक अंतःक्रियाओं को वर्णित करता है, तीसरा है यह पर्याप्त विस्तार से पूर्ण तथ्यात्मक प्रतिवेदन है, और चौथा है यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है और इसकी यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि उपलब्ध नहीं कराता। तो इस प्रश्न में चौथा विकल्प सही होगा, यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है और इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि उपलब्ध नहीं कराता। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो ये जो पेपर था ये था नवंबर 2012 वाला। तो सीडीपी के मैंने सभी क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए। किसी भी प्रश्न में डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं सभी के कमेंट पढ़ती हूँ और सभी को रिप्लाई भी देती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।